खबर बैतूल से है। अव्यवस्था दावे वादों की पोल खोलता एक काला सच। देखिए कैसे नसबंदी ऑपरेशन के बाद एक बेड पर दो दो महिलाओं को लेटाया, जमीन पर पड़ी ग्रीन नेट पर पड़ी रही महिलाएँ। madhya pradesh के बैतूल के शाहपुर ब्लॉक के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से सामने आया है, जहाँ एक एनजीओ के माध्यम से बुधवार को नसबंदी शिविर का आयोजन किया गया। बुधवार को आयोजित शिविर में लगभग 80 महिलाओं ने ऑपरेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया, लेकिन ऑपरेशन के बाद इन महिलाओं को ना तो लेटने के लिए पलंग मिले, ना ही गद्दे मिले। ऑपरेशन होने के बाद ग्रीन नेट पर महिलाओं को लेट दिया गया, जिसके बाद महिलाओं के परिजनों के द्वारा उन्हें उठाकर अपने निजी साधनों से घर ले गए। जानकारी के अनुसार बुधवार को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र शाहपुर में F R H S India N G O के माध्यम से परिवार नियोजन शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में शाहपुर मुख्यालय सहित ग्रामीण क्षेत्र से आई महिलाएँ अव्यवस्था के कारण परेशान होती रहीं। शिविर में अव्यवस्थाओं का आलम इतना रहा कि स्वास्थ्य केंद्र में महिलाएँ और परिजन इधर उधर भटकते नजर आए। व्यवस्था नहीं होने से शिविर में आई महिलाएँ तथा परिजन ने स्वास्थ्य विभाग में रोष व्यक्त किया। एक ओर तो सरकार जनसंख्या वृद्धि पर रोकथाम के लिए स्वास्थ्य केंद्र पर शिविर का आयोजन कर रही है, तो वहीं दूसरी ओर आमजन को दी जाने वाली सुविधाएँ न के बराबर मिल पा रही हैं। जानकारी के अनुसार पिछले दो दिन से मुख्यालय पर रिमझिम बारिश होने के कारण मौसम में ठंडक घुली हुई है। ऐसे में ऑपरेशन होने के बाद महिलाओं को बेड पर लेटाया जाना था, परंतु मात्र तीन बेड उपलब्ध होने के कारण उसे पर छह महिलाओं को लिटाया गया। इसके बाद अन्य ऑपरेशन कराकर आ रही महिलाओं के नीचे एक पतली चटाई के ऊपर लिटा दिया गया। ऑपरेशन करने के बाद उन्हें कोई अटेंडर भी नहीं मिला, न ही उनके लिए व्हीलचेयर उपलब्ध हो पाई। परिजनों के माध्यम से महिलाएँ अपने निजी वाहनों तक पैदल चल कर आई हैं। ग्रामीण क्षेत्र से आई महिलाओं ने बताया कि उन्हें सुबह नौ बजे स्वास्थ्य केंद्र पर बुला लिया गया था, तब से खाने पीने की कोई भी व्यवस्था केंद्र पर नहीं की गई। इस महिलाओं के साथ आए उनके परिजन यहाँ वहाँ भटकते हुए नजर आए। महिला नसबंदी के बाद महिलाओं को घर तक छोड़ने की व्यवस्था भी नहीं होने के कारण ग्रामीण क्षेत्र से आए परिजन अपने निजी साधनों से वापस घर पहुँचे।
सर आज समुदाय स्वास्थ्य केंद्र में नसबंदी शिविर लगा था इसमें कुल कितनी महिलाओं के ऑपरेशन हुए और कितनी?
चौरासी महिला आई थी इसमें से चार में रिजेक्ट हुई है अस्सी का ऑपरेशन हुआ।
जी सर। सर ये जो अस्सी महिलाएँ इनको शासन की क्या क्या योजनाओं का लाभ मिल रहा है?
शासन जो नियमित जो उनके ऊपर से जो है लाभ मिल रहा है वो सब मिलेगी इनको। आजकल जो पेमेंट मिलता है तो ऊपर सब चीज़ इनको चेक के थ्रू मिल जाता है।
जी सर. Okay sir, thank you sir.